किसी कक्षा में 4 मितर बिंदूओं A, B, C और D पर बैठे हुए हैं जैसे कि अगरती 7.8 में दर्शाया गया है तो यह आपके पास एक कक्षा है जिसके अंदर 4 मितर हैं जो कि A, B, C और D पर बैठे हुए हैं चम्पा और चमेली कक्षा के अंदर आती हैं और कुछ मिनट तक देखने के बाद चम्पा चमेली से पुस्ती है क्या तुम नहीं सोस्ती हो कि A, B, C, D एक वर्ग है चमेली इससे सहमती नहीं है दूरी सुत्र का प्रोग करके बताए कि इन में कौन सही है चार आपके पास मितर बैठे हुए हैं A, B, C, और D और क्लास के अंदर आती हैं चम्पा और चमेली चम्पा चमेली से कहती है कि A, B, C, D एक वर्ग है लेकिन चमेली मनाग कर देती है कि ये एक वर्ग नहीं है दूरी सुत्र से आपको बताना है कि ये एक वर्ग है कि नहीं है सबसे पहले हम वर्ग के उपर बात कर लेंगे जो आपके पास वर्ग होता है उसकी सभी बुजाएं आपस में होती है जैसे कि मैं लिग रहा हूँ A, B, C, O, D आपके पास A, B ब्राबर होगा B, C, B, C, D, B, R, A, D और आपके पास विकरण भी बराबर होता है यानि कि A, C बराबर होगा भीड़ी के तो आपके पास दोनों के दोनों कंडिशन आपके पास लगने चाहिए तो आपके पास A, B, C, D, A एक वर्ग होगा अगर इन में से दोनों में से कोई भी कंडिशन आपके पास नहीं लगती है तो आपके पास कोई दूसरा तिरबूज आपके पास होगा जब अब चलते हैं कोशन के उपपर चमपा ने कहा ये ये है एक वर्ग लेकिन चमेली बोलती है कि ये एक वर्ग नहीं है आपने बताना है कि चमपा ठीक है या चमेली ठीक है वह में पता लगेगा इन दोनों कंडिशनों को पूरा करने के बाग तो हम आपको point बनाने सिखाते हैं जैसे कि ये मेरे पास है x-axis और ये मेरे पास है y-axis तो हमारे पास सबसे पहले x-axis की value लिखे जाते हैं सबसे पहले एसे start कर लेते हैं तो x की value है 3 3 और y की value है आपके पास 4 तो यह हमार पास है a बिंदू जिसके अंदर x की value है आपके पास 3 और y की value है 4 फिर मेरे पास है point b जहाँ पर आपके पास x की value है 6 और y की value है 7 फिर मेरे पास है 9 और y की value है 4 तो यहाँ पर लिख दूंगा मैं 9,4 फिर आपके पास आता है d point x की value है आपके पास 6 और y की value है 1 तो आपने बताना है कि यह एक वर्ग है क्या नहीं तो आपको सबसे पर एक condition पूरा करना है a b ब्राबर है b c ब्राबर है c d ब्राबर है a d k फिर आपको ब्राबर बताने है पहली condition और दोनी condition जब लग जाएगी तो आपके पास वर्ग के बारे में पता लग जाएगी यह है कि नहीं है तो सबसे पहले दूरी का formula लगाते हैं तो हम सबसे पहले a b के लिए निकालेंगे तो a b ब्राबर हमारे पास बजाएगा हम म मेरे पास x2 x1 में आजएगा तो मैं लिख दूंगा x2 माइनस x1 का whole square जमा y2 माइनस y1 का whole square अंडर्वूट आपके बार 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 एकस टू है आपके पास 6 माइनस है x1 आपके पास है 3 y2 आपके पास है 7 माइनस है y1 आपके पास है चार 6 माइनस 3 का whole square तो मेरे पास रहेगा 3 का square जमा 7 माइनस 4 का square यानि कि यह भी मेरे पास रहेगा 3 का square तो मेरे पास 9 जमा में 9 आ जाएगा यानि कि अंडर्वूट आ जाएगा 18 18 के हम बना लेते हैं गुननकन तो हमारे पास आएगा 2 9 3 3 3 तो हमारे पास 3 भार जला जाएगा दो अंदर है जाएगा यानि A B की वैल्वा के पास है यह है 3 अंडर्वूट दो ऐसे हम निकाल लेंगे B C की वैल्वूट तो B C हो जाएगा अंडर्वूट X3 और X2 में X3 माइनस X2 का whole square जमा Y3 माइनस Y2 का whole square हो जाएगा अंडर्वूट X3 के वैल्वा आपके पास है 9 माइनस 6 का whole square Y3 आपके पास है 4 माइनस 7 का whole square तो मेरे पास हो जाएगा 3 का square जमा माइनस 3 का square तो मेरे पास हो जाएगा 3 का square जमा माइनस 3 का square तो मेरे पास हो जाएगा 9 तो यह मेरे पास जाएगा under root 18, solve करेंगे तुम्हार पास जाएगा 3 under root 2, अब निकाल लेते हम c d key value, तुम्हार पास हो जाएगा c d बराबर हो जाएगा x4 x3 में, x4 x3 का whole square, x4 minus 3 का whole square, जमा y4 minus y3 का whole square, x4 की value आपके पास है 6 minus x3 आपके पास है, 9, y4 आपके पास है 1 minus 4 हो जाएगा तो 6 minus 9, तो minus 3 का whole square हो जाएगा 1 minus 4, यानि की minus 3 का whole square हो जाएगा minus 3 का whole square, तुम्हार के पास हो जाएगा 9 plus 9, यानि की under root 18, यानि की 3 under root 2 3 under root 2, 3 under root 2, और उपर वाली value है 3 under root 2 अब निकालेते हैं, ad, युम्हार पास हो जाएगा ad बराबर हो जाएगा, under root, x4 और x1 में आपका form आपके पास हो जाएगा, x4 minus x1 का whole square y4 minus y1 का whole square, x4 यानि की 6 minus 3 का whole square jama 1 minus 4 का whole square, 6 minus 3 का, solve करेंगे तो मारे पास हैगा 3 का square, jama 1 minus 4, मेरे पास हैगा minus 3 का square, तो solve करेंगे हमारे पास हैगा 9 plus 9, यानि की हो जाएगा मेरे पास under root 18, solve करेंगे हमारे पास हैगा 3, root 4, तो आपने देखा कि चारों को जाएं बराबर आ गई हैं, अब मुझे विकर्ण निकालना है, विकर्ण मेरा बराबर आ जाएगा तो दोनों करेंशन आपको पास लग जाएगी तो हमें अबरक के बार में पता लग जाएगा, तो हमारे पास विकर्ण हो जाएगा x3 minus x1 का whole square जमा y3 minus y1 का whole square x3 की value आपके पास है 9 minus x1 आपके पास है 3 y3 आपके पास है 4 minus 4 का whole square तो 9 minus 3 यह तो मेरे पास 6 का whole square हो जाएगा जमा जाएगा 0 यानि कि under root 6 square under root से square कर जाएगा तो आपके पस ac की value आजाएगी 6 अब हमें दूसरे विकर्ण निकालना है b और d में तो हमें लिख देंगे b d बराबर है formula के पास बनेगा x4 और x2 के अंदर तो हम बना देंगे formula x4 और x2 के अंदर y4 और यह y2 क्या formula में बन जाएगा अब लगतेंगे value x4 आखके पास है 6 minus x2 आखके पास है 6 plus y4 आखके पास है 1 minus y2 आखके पास है 7 तो जेगा 0 को square जमा minus 6 का whole square तो मेरे पास value आजाएगी यह तो 0 को क्या minus 6 का whole square तो minus 1 को अगर मैं solve करूँ जैसे कि मैं आपको यहां solve करके बता रहा हूँ तो minus 6 का whole square है तो मैं इसको लिख सकता हूँ minus 1 का square और साथ में 6 का square minus 1 का square तो आपके पास पुझाएगा 1 तो सिर्फ मेरे पास पुझाएगा 6 का square तो यहां पर solve करके आएगा मेरे पास 6 का square तो under root से square आपके पास कट जाएगा और जो bd की value आएगी आपके पास आएगी 6 तो अपने साफ साफ देखा कि सभी बुझाएगे आपके पास ब्राबर है और विकरन भी आपके पास आएगे ब्राबर तो यह एक वर्ग है आपका main answer आप लिखा जाएगा तो a b ब्राबर है b c ब्राबर है c d ब्राबर है a d के दूसी करनेशना के पास है a c ब्राबर है b d के तो वह answer लिख देंगे हाँ यह है एक वर्ग है साथ ही आपको बताना है कि चमपा सही थी कि चमेली सही थी तो हम अपना लिख देंगे कि चमपा सही है तो आप कहा answer हो जाएगा चमपा तो हम अपका प्राइब से देंगे पितका जाएगा अव्य्त सही है जाएगा